हेई यूटूब वेलकमीन माई चैनल तो आज मैं खेलने वालो माइंड क्राफ्ट तो इस बाले एपिसोड में हम बनाएंगे एकस्पी फार्म जी हाँ अप लोगों पताएं मैं पिछले एपिसोड में सारे के सारे टूल्स इंचांटमेंट कर लिये थे और इंचांटमेंट करने के टाइम मुझे बहुत जादा एकस्पी की जरूरत पर रहे थे तो मैं बार बार एकस्पी के लिए विलेजर से टेडिंग तो कर नहीं सकता और मैं मॉप से फाइट भी कर नहीं सकता क्योंकि मेरा आर्मर का हेल्द बहुत जादा कम है तो मैं सस्रों कि मैं अपने वर्ल्ड पे एक पर्मनेंट एकस्पी फार्म बनाओ जी हाँ दोस्तों मैं अपने वर्ल्ड पे एक पर्मनेंट एकस्पी फार्म बनने वाला हूँ तो देखो मैं जो एकस्पी फार्म बनने जा रहा हूँ सबसे बेसिक बले SP farm जो हार कोई बंदा बना था है अपने Minecraft की शुरुवात में लेकिन मैंने अभी तक नहीं बनाया ठीके ठीके कोई बात नहीं तो अब लोगों पता चली चुका है कि मैं कौन सा वाला SP farm बनने बला हूँ जीहां मेरे को कोई spawner नहीं मिला मैं बहुत जागा ढूंडा लेकिन मुझे कोई spawner नहीं मिला जहां से मैं XP farm बना सकता हूँ बहुत easy तरीके से तो sadly मुझे ये farm बनाना पर रहा है अभी कोई कॉमेंट पर लिखेगा अरे तो जो Minecraft खेलता है उसमें केल बला XP farm होता है बहुत easy तरीके से बन जाता है चुप बिल्कुल चुप मुझे पता है ओबला XP farm होता है इस बले Minecraft के अंदर तो इस update आने के बाद अभी ओब XP farm कम करना बंद कर दिया है जीहां मैं बहुत ज़्यादा सैड हो चुका हो इसलिए मैं रोना चाहता हूँ कहा जाओ मैं ठीक है अभी क्या कर सकता हूँ तो इस बले XP farm में मुझे को बनाना पड़ेगा तो देखो XP farm बनने के लिए जो जो चीज चाहिए मैं अपने चेस्ट रूम से उठा लेता हूँ जी हाँ मेरा चेस्ट रूम बहुत नूब बला है लेकिन क्या कर सकता हूँ मैं यही चीज बना सकता हूँ ठीक है तो XP farm बनने के लिए मुझे बहुत सारा कोबल स्टोन चाहिए तो मुझे बहुत सारा कोबल स्टोन चाहिए और कोबल स्टोन मेरा इस चेस्ट के अंदर है इधर से मैं ले लेता हूँ मेरे को जितना कोबल स्टोन चाहिए तो देखो इतने स्टैक में कोबल स्टोन ले लिया मेरे को पता ही ये कम पर सकता है लेकिन जितना हो सके मैं बना देता हूँ इससे बाद में मैं और जादा तोड़ के लाऊंगा तो देखो आप लोगो कुछ और चीज दिखाना था मेरा वाल पे मेरा वाल के अंदर थोड़ा सा अपगेट किया तो आप लोगों सबसे पहले ओई चीज देखा देता हूँ तो देखो मेरा माइनिंग का एंट्रांस थोड़ा सा चेंज किया बस ठीके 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 कोई नूब नहीं बोलेगा कमेंट पे देखो गाइस इधर मैं थोड़ा सा कोपर का गेट बना दिया फाइनली मैं कॉपर यूज करने लग गया मैं अपने वाल्ट के अंदर तो अभी देखो नीचे थोड़ा सा उक्सिडाइस हो चुका है अभी ये बहुत जादा और भी जादा उक्सिडाइस हो जाएगा लेकिन से फर से एक ब्लोक हुआ और भी जादा होना चाहिए था तो देखो और एक चीज़ मेरा कैक्टास फार्म फाइनली मैं कॉंपलीट कर दिया इतने टाइम के बाद ये तो मेरा कैक्टास फार्म कॉंपलीट हो चुका है अभी इससे मुझे बोन में मिलता है लेकिन बहुत कम बोन मिलता है I think मेरा इस बाले फार्म फेल हो चुका है जी हां मेरा इस बाले फार्म फेल हो चुका है कोई बात नहीं करेगा इसका चोड़ो तो देखो बाते करते करते नाइड भी हो चुका है और देखो कितना सुन्दर लग रहा है मेरा घर के आस पास बहुती जादा सुन्दर लग रहा है तो देखो सुन्दर रात नश्ट करने के लिए आ चुका है अब बे हट तो फटक से मैं सो लेता हूँ नहीं तो इस बसुरा जंबी आ के मारते है सुवा हो चुका है गुल्ड मॉर्निंग उदावर देखो सारे के सारे कैसे जल रहा है तो देखो मेरा जो एकसवी फार्म है मैं बनना चाहता हूँ इस साइड पे तो इधर जितने भी पेड था जितना भी जंगल था सारे के सारे मैंने तोड दिया जी हा गास मैं डी फॉर्स्टेशन करा तो ठीक है छोड़ो तो देखो मैं जो एकसवी फार्म बनने बाला हूँ इस जगा बनने बाला हूँ जी हा इस जगा बनाऊंगा मेरा घर के तोड़ा सा पीछे तोड़ा सा इस जंगल के एडिया पे तो सबसे पहले मुझे और थोड़ा पेर कटना पड़ेगा जिया और थोड़ा पेर मुझे कटना पड़ेगा इधर से तो देखो जागा इधर से क्लियर थोड़ा सा हो चुका है अभी जो जो सामन चाहिए और मैं अपने इंवेंटरी के अंदर ले के आता हूँ तो देखो मैं मेरे को जो जो चाहिए मैं ले के आया मेरे को चाहिए था फोर हॉपर और फोर चेस्ट अनली तो इसको मैं प्लेस कर देता हूँ इधर एक, दो, तीन, चाहर ओके तो आभी देखो मेरे को एक ब्लॉक छोड़के चाहर साइट से मेरे को 20 ब्लॉक उपर बनाना पड़ेगा चाहर ठीन, चाहर जाढ चाहर मेरे को 30 die बढ़े श्यीन है मैं तर आव चैन तर तो कोई आपकवाय नहा हुआर दो आपकवाय नहा हुआnd मैं तो आपकवाय नहांयो वर छो कि रिपल आपकावाय नहादन उंगाकवाय नहादन तो देखो मैं 20 ब्लोक उपर बना दिया अभी मेरे को और दो ब्लोक उपर बनाना पड़ीगा तो अभी मेरे को एट ब्लोक बाहर ले जाके एक प्लाटफॉर्म बनाना पड़ेगा इधर अभी देखो मेरे को दो ब्लोक उपर ले जाना पड़ेगा ऐसे ही तो देखो मैं 2 ब्लोक उपर बना दिया अभी मेरे को इसके उपर एक प्लाटफॉर्म बनाना पड़ेगा तो मैं मिलता हूँ इसको कम्प्लिट करने के बाहर और तो guys, देखो, मैं पोड़ा का पोड़ा platform बना दिया, तो अभी मेरे को चाहिए trapdoor, तो इसके लिए मुझे फिर से नीचे जाना पड़ेगा, अभी और देखो, मेरा cobaliston भी खतम हो चुका है, तो मेरे को और भी थोड़ा सा cobaliston चाहिए, थोड़ा सा नहीं बहुत जादा ही चा तो अभी मेरे को नीचे जाना पड़ेगा, और नीचे जाने के लिए मुझे, एक रस्ता बनाना पड़ेगा, अभी मेरे को नीचे जाओ कैसे, तो काइस, देखो मैं एक काम करने वाला हूँ, एधार एक पानी का पाकेट डलने वाला हूँ, इस पानी की जड़िये से मैं उपर आ सकता हूँ, और नीचे जा सकता हूँ, यही बेटर होगा, ठीक है, ठास कोड, चलो, ओ, ओके, तो ट्रापडोर लेके आ चुगा हूँ, 64, एक स्टक, एक स्टक ही लागेगा, और कोबाल स्टोन, ठीक है, तो अभी मैं एक काम करता हूँ, मैं ट्रापडोर प्लेस करना, प्लेस कर देता हूँ, उसके बाद आप लगों से मिलता हूँ, स्टक लेके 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 अब ही मेरे को वार्टर प्लेस करना पड़ेगा तो प्लेस कर दिया मैंने सारे के सारे जगा अभी इसको तोड़ना पड़ेगा वाट तो देखो अभी उपर से इसको ढाकना पड़ेगा तो इसके लिए मुझे उपर भी एक प्लाटफर्म बनना पड़ेगा तो गाइस मेरा फार्म कंप्लेट हो चुका है तो आभी देखो एक दिक्कत आ रहा है मैं थोड़ा सा ज्यादा उच्छा कर दिया इसलिए मॉप्स नीचे गिर रहा है लेकिन गिर के ही मर मतलब मर जा रहा है यह देखो तो इसके लिए मैंचे आइटिंक मेरे को ए देखो आइटिंक मेरे को एक ब्लॉक उपर बनना पड़ेगा यह वाला अभी उपर से देखो अभी मॉप नीचे गिरेगा के सबसे पहले में एक काम करता हूँ इधर थोड़ा सा कोबल स्टोन प्लेस कर देता हूँ तो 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 मेरा फार्म जो है कंप्लिट हो चुगा है अब इदर उपर से गिर के मर नहीं रहा है अब इधर मैं जाओंगा तब ही ये लोग मुझे देखनी पाएगा तो अब ही मैं इसको मार सकता हूँ इन लोग को तो चलो सुरुवात करते मेरा इधरका इकस्पी फार्म को भी मर ये जा रहा है तो कस देखो अभी क्या से एकस्पी बर रा ही और बहुरे नाइट हो चुग Lewis तो मेरे को जल्दी जाके अभी सोना पाड़ेगा नई तो बहुर से जंभी आके बहार जंभी स्पॉन हो के मिरे को मार देगा तो अभी मेरे को घर के अंदर जाके पहले सोना पड़ेगा ओके तो गाइस मेरा XP फार्म कंप्लेट हो चुका है अभी मेरे को XP की कमी नहीं पड़ेगा तो मैं सुस्टो में और एक चीज चेक कर क्या हूँ मेरा कैक्टस फार्म कैसे चल रहा है अभी मेरे को इतना सा प्रोफिट हो रहा है इससे अच्छा तो मैं इसके लिए डन की बोन लेकर बोन मिल बना लेता है वो भी एक बोन से बहुत जादा बोन मिल बन जाता है तो इतना मेरे को करना नहीं परता अभी बना लिया तो क्या करूँ अभी रहने देता हूँ थोड़ा सा डेकोरेशन अच्छा लगेगा मतलब इधर एक बड़ा सा फार्म अच्छा लगेगा मेरा वाल्ड के अंदर ओके तो गाइस मेरा नेक्स वीडियो होने बला है मेरा आर्मर इंचंट्मेंट का तो अभी देखो आप लोगो और एक चीज बताना था मेरा हेलमेट जो है वो तुट चुका है वो क्याक्टास फार्म मनाने के टाइम पे तो मेरे को एक फॉट्चुन ढूंड के मेरा पिकस पे लगा के फिर मेरे को डाइमंड माइनिंग करने के जाना परेगा तो अगले बाले विडियो पे तब तक के लिए बाई बाई